हेलो दोस्तों, welcome to all of you. चलिए आज हम पढ़ते हैं AGR, एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू। ये अभी अभी न्यूज़ में था, ये फिफ्टीन फरवरी वाली न्यूज़पेपर में भी ये आर्टिकल आज पब्लिश हुआ है फिफ्टीन फरवरी को, और ये काफ़ी पहले से ये इशू न्यूज़ में है। तो इस पूरे इशू को हम डिकोड करते हैं और समझते हैं। आपको जहाँ कहीं भी डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में डालकर आप हमसे पूछ सकते हैं और हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। तो सबसे पहले देखते हैं AGR इशू है क्या। तो देखिए ये जो है आपका इकोनॉमिक टाइम्स का एक पिक्चर है, आप देखिए ब्लो बाय ब्लो, राइट। तो telecom companies and others holding telecom licence face big AGR levies, ठीक, एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू, ठीक। इस टर्म को पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं जिनको थोड़ा आइडिया नहीं होगा। एडजस्टेड, जस्ट अ सेकेंड, या एडजस्टेड, एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू। देखिए ग्रॉस रेवेन्यू जो होता है, ग्रॉस रेवेन्यू मतलब आप समझिए कि total revenue, total revenue, right. तो ग्रॉस रेवेन्यू एक एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू एक डेफिनेशन है, एक आइटम है, और ये रेवेन्यू ही है एक तरह से, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस और टेलीकॉम कंपनीज ने मिलकर इसको डिफाइन किया था। तो आगे हम देखेंगे ये क्या चीज़ है, तो इसी के बारे में हम जान रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो अभी अभी आ, इस पे जजमेंट दिया है, उस जजमेंट का क्या इम्प्लीकेशन होगा आप इस पिक्चर से समझ सकते हैं। जो टेलीकॉम कंपनी का जो AGR ड्यू है, ड्यू है मतलब कि जो गवर्नमेंट को देना है उनको, और जो नॉन टेलीकॉम कंपनी जिनका AGR ड्यू है वो भी गवर्नमेंट को देना है। तो ये दोनों आप यहाँ पे फिगर देख सकते हैं। यहाँ वोडाफोन आइडिया का इतना crore, Bharti Airtel, Tata tele services, Reliance com, Reliance communication, Reliance Jio, है ना, और टोटल एक लाख सैंतालीस हज़ार करोड़ रुपया ड्यू है जो कि गवर्नमेंट को देना है टेलीकॉम कंपनीज़ को। सिमिलरली जो नॉन टेलीकॉम कंपनीज़ हैं उनका AGR जो ड्यू है, जैसे गेल का, PGCIL का, ऑयल इंडिया का, DMRC का, इतना AGR ड्यू है, ठीक। तो इसी को सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा था कि भैया आप पे कर दीजिए, नहीं तो आप पे स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट एक्शन जो है लिया जाएगा। तो हम टाइमलाइन से समझते हैं। देखिए आप ईयर याद रखिए 1994, ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया इस बार के प्रीलिम्स के लिए, तो आप ध्यान में रखिएगा इसको। टेलीकॉम कंपनी के लिए बहुत अहम फैसला था 1994 में, जो नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी बन के आया था।
नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी के तहत ये देखा गया कि क्या करना चाहिए हमें टेलीकम्युनिकेशन को इंडिया में बढ़ाने के लिए। तो सबसे पहले इसको लिबरलाइज कर दिया गया, सबसे पहले इसको लिबरलाइज कर दिया गया। फिर क्या किया गया कि लाइसेंसेस वेयर इशूड। लिबरलाइज का मतलब ये हुआ कि इसमें अब बहुत सारे कंपनीज जो है बिड कर सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आकर अपना बिजनेस कर सकते हैं टेलीकॉम सेक्टर में, टेलीकॉम इंडस्ट्री में। ठीक, पहले कुछ लोगों के लिए ही ये था, उसके बाद 1994 में ये बहुत सारे लोगों के लिए ओपन हो गया और लाइसेंसेस इशू किया गया कंपनीज़ को, और उस लाइसेंस के बदले में उनको एक फिक्स लाइसेंस फ़ी देना होता था। ठीक, तो ये इस पॉलिसी के तहत दो चीज़ हुआ। अब आते हैं हम 1994 में, पाँच साल बाद आते हैं 1994 में। तब क्या हुआ कि to provide relief from the steep fix licence fee. अब जो हम लाइसेंस फ़ी जो टेलीकॉम कंपनी से लेना शुरू किए वो हम काफ़ी हाई रखें, काफ़ी हाई रखें, तो इससे टेलीकॉम कंपनीज, जिनको हम आगे चल के टेलको बोलेंगे, टेलको मतलब टेलीकॉम और कंपनीज, तो जो टेलकोस को काफ़ी ये हाई फीस लगा, तो गवर्नमेंट ने फिर एक रास्ता निकाला कि नहीं, हम फिक्स लाइसेंस फ़ी न लेकर आपसे हम रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल पे, रेवेन्यू शेयरिंग फ़ी मॉडल पे हम कर लेते हैं। मतलब ये हुआ कि आप जितना पैसा, जितना आप रेवेन्यू कमाएंगे, उस रेवेन्यू का कुछ परसेंट जो है आप गवर्नमेंट को दे देंगे और कुछ परसेंट आप अपने पास रखेंगे। जो भी कंपनी होगी वो अपने पास रखेगी कुछ परसेंट। तो इस बात पे आकर बात तय हो गई। ठीक, अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि टेलीकॉम, मोबाइल टेलीफोन ऑपरेटर्स को ये बोला गया कि आप जो है AGR के फॉर्म में देंगे, एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू के फॉर्म में देंगे। वो हम कैसे लेंगे, तो AGR में से हम दो आइटम लेंगे, एक लेंगे हम आपसे लाइसेंस फ़ी और दूसरा लेंगे हम आपसे स्पेक्ट्रम यूजेज चार्जेस, जिसको एस यू सी बोला गया, स्पेक्ट्रम यूजेज चार्जेस। तो लाइसेंस फ़ी और एस यू सी. तो देखिए जो लाइसेंस फ़ी जो लिया गया वो कितना लिया गया, लाइसेंस फ़ी लिया गया आठ परसेंट, ये फिक्स कर दिया गया। और जो स्पेक्ट्रम यूजेज चार्जेस वो आपका three to five percent of A G R, ये थ्री टू फाइव परसेंट और licence fee eight percent of A G R. ठीक, मतलब A G R, suppose that कि AGR आपका सौ रुपया है, मतलब एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू आपके पास अगर सौ रुपया आया तो सौ रुपया में से आठ परसेंट हम ले लेंगे आपको लाइसेंस फ़ी के तौर पे, और थ्री टू फाइव परसेंट जैसा भी लाइसेंस एग्रीमेंट में लिखा होगा थ्री टू फाइव परसेंट हम ले लेंगे उसका स्पेक्ट्रम यूजेज चार्जेस। तो इस पे आके बात तय हो गई और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन में और टेलीकॉम कंपनीज के बीच में ये मैटर फिक्स हो गया कि हम ऐसे लेंगे।
ठीक। अच्छा, अब प्रॉब्लम क्या आई? प्रॉब्लम ये आई कि सबसे पहले तो हम ये देखें कि AGR है क्या। AGR का डेफिनेशन जब तक नहीं क्लियर होगा तब तक ये आठ परसेंट और three point five, three to five percent तक पैसा लेना ये एक हमेशा डिस्प्यूट वाला इशू रहेगा। तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने और मोबाइल ऑपरेटर्स ने मिलकर AGR का डेफिनेशन निकाला कि AGR क्या होगा। ठीक, इसमें कुछ और प्रॉब्लम आई आगे चल के। आप देखिए कि DOT argued that AGR includes all revenues before discount from both telecom and non telecom services. अब डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन का ये कहना है कि AGR क्या है, तो इसने कहा कि जो भी आप टेलीकॉम सर्विसेज देते हैं, जो भी आप टेलीकॉम सर्विसेज देते हैं वो प्लस जो आप नॉन टेलीकॉम सर्विसेज देते हैं, नॉन टेलीकॉम सर्विसेज वो, दोनों से जितना रेवेन्यू आएगा उसको मैं बोलूँगा कि वो AGR है, मतलब कि एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू है। ठीक। अच्छा, जबकि टेलीकॉम कंपनीज का ये कहना था कि नहीं साहब, आप जो है सिर्फ हमें टेलीकॉम सर्विसेज से जो पैसा आता है उसको मानिए कि वो AGR है, और जो नॉन टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज से जो पैसा आता है उसको आप AGR में इंक्लूड मत करिए, ये कहा गया। लेकिन ये मैटर इतना आसान तो था नहीं, दोनों में से कोई नहीं माना। तो फिर क्या हुआ कि 2005 में ये मैटर बढ़ते गया बढ़ते गया, तो 2005 में cellular operators association of India COAI इसको चैलेंज कर दिया AGR डेफिनेशन को सुप्रीम कोर्ट में, सॉरी सुप्रीम कोर्ट में नहीं, इसको कोर्ट में चैलेंज कर दिया। कोर्ट में क्या, ट्राइब्यूनल में, कोर्ट यानी कि ट्राइब्यूनल में इसको चैलेंज कर दिया। और 2015 में टीडी सैट जो कि telecom dispute settlement and appellate tribunal है, उसने क्या किया, स्टे कर दिया the case in favour of telecom companies. जो टीडी सैट जो है 2015 में ये बोल दिया कि नहीं, जो टेलीकॉम कंपनीज कह रही हैं वो सही है, और उसी को स्टे लगा दिया। ठीक, कि जो टेलीकॉम सर्विसेज से जो पैसा आ रहा है उसी को आप AGR मानेंगे और उसी का एक आठ परसेंट या थ्री से फाइव परसेंट तक आप रिस्पेक्टिवली लेंगे। तो उसने ये फिक्स कर दिया। बात तो यहाँ ख़त्म नहीं होनी थी, बात और आगे बढ़ी। 2019 में क्या हुआ कि setting aside TD SAT order, supreme court में जब ये ऑर्डर चैलेंज किया गया गवर्नमेंट के द्वारा, तो टीडी सैट के ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट ने असाइड रख दिया। And Supreme Court on October 24, 2019 upheld the definition of AGR as stipulated by the DOT.
आपको मैं बताया कि डीओटी ने क्या कहा था, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने कहा कि AGR का डेफिनेशन है कि जो telecom services plus non telecom services से जितना पैसा आता है सब जो है AGR के पार्ट है, और उसमें से हम 8% जो है लाइसेंस फी लेंगे और 3 से 5% तक हम स्पेक्ट्रम यूजेज चार्जेस लेंगे। ठीक, इसी चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया कि ये सही है, और जो टीडी सैट ने यानी कि अपीलेट ट्रिब्यूनल ने जो कहा था वो चीज़ सही नहीं है। ठीक, साथ ही साथ कोर्ट ने ये कहा कि आप 23 जनवरी तक सारा जितना भी ड्यूज़ है उसको आप रिकवर कर लीजिए। डीओटी को बोला, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को सुप्रीम कोर्ट ने बोला। अब देखिए, लेकिन इस जजमेंट को ओबे नहीं किया गया, या जो भी कंफ्यूजन रहा हो, जजमेंट को अप्लाई नहीं किया गया, यानी कि टेलीकॉम ऑपरेटर से पैसा नहीं लिया गया। आगे क्या होता है कि DOT, DOT did not comply and instead issued one notice. DOT ने क्या किया कि ऑर्डर को तो कंप्लाई नहीं किया 23 जनवरी तक सारा पैसा वसूलने का, उसके बदले में क्या किया कि एक नोटिस जारी कर दिया अपने वेबसाइट पे और अपने सारे सर्कल ऑफिसर्स को बोल दिया not to be coercive for recovery. मतलब जो टेलीकॉम कंपनी से पैसा जो ड्यूज़ है जो लेना है उसके लिए आप बहुत हार्श मत होइए, अपने सर्कल ऑफिसर्स को बोल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को कॉग्निजेंस में ले लिया कि हमने कहा कि भाई 23 जनवरी तक आप सारा पैसा ले लीजिए और आपने उसके बदले में एक नोटिस जारी कर दिया और उस नोटिस में आपने लिख दिया कि अभी आप पैसा मत उनसे लीजिए, तो बात यहीं पे आके रुक गई। जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम क्यों ना आपके अगेंस्ट में ऑफिशियल जिसने नोटिस जारी किया उसके अगेंस्ट में हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मैटर इनिशिएट करें, ठीक, तब आनन फानन में आकर डीओटी के जो ऑफिशियल्स हैं उस नोटिस को विड्रॉ कर लिए और साथ ही साथ अपने सर्किल ऑफिसर्स को ये बोले कि आप 11:59 PM by Friday, this Friday only, means coming, coming Friday, आप जो है इसको सारा पैसा टेलीकॉम कंपनी से ले लीजिए, ठीक। और साथ ही साथ कोर्ट ने ये कहा कि मार्च 17 2020 को नेक्स्ट हियरिंग है, उसके लिए आप तैयार रहिए। ये पूरा का पूरा इशू रहा है आपका, ठीक। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है हम ये देखते हैं कि देखिए, definition of AGR has been such a contentious issue because it has huge financial implication. जाहिर सी बात है कि डेफिनेशन में जब AGR का डेफिनेशन में अगर हम डीओटी का वर्जन देखें तो जाहिर सी बात है टेलीकॉम कंपनीज को इसमें घाटा है, यानी कि TELCOS को इसमें घाटा है। अगर हम TELCOS की बात देखें, TELCOS की बात देखें तो हम इसमें हम पाएंगे कि गवर्नमेंट को लॉस है, ठीक।
अच्छा, आप समझ गए होंगे क्यों गवर्नमेंट को लॉस है इसमें, क्योंकि टेलीकॉस कह रहा है कि नहीं भैया, जो हम टेलीकॉम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उससे जो पैसा आता है उसी को AGR मानो, जबकि इनका कहना है कि नहीं, जितना आप टेलीकॉम सर्विसेज से कमाते हैं वो भी, और जो नॉन टेलीकॉम सर्विसेज से कमाते हैं, जैसे कि आपका प्रॉफिट हो गया, जैसे कि आपका डिविडेंड हो गया, आपने कोई एसेट को बेच दिया, आपने ऐसा कुछ कर दिया, तो उससे भी जो आप पैसा कमाते हैं उसको भी हम मानेंगे। तो ये रहा उसका कंटेंशियस इशू। अच्छा, अब देखिए, अब जो टेलीकॉम कंपनी जो पैसा देती हैं वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जाता है और उससे तमाम सारा डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ होता है। और अभी इकॉनमी का जो हाल है उस हिसाब से हमें पैसे की सख्त ज़रूरत है और इकॉनमी को रन कराने के लिए, ठीक। अच्छा, दूसरी चीज़ कि अगर हम उनसे इतना पैसा ले लेंगे तो टेलीकॉम कंपनीज़ को सस्टेन करना मुश्किल हो जाएगा। अगर एक एस्टीमेट है कि बानवे हज़ार करोड़ रुपया जो है बैक में लेना है, है ना, टेलीकॉम कंपनी से गवर्नमेंट को लेना है, ठीक, as a licence fee, as a penalties, as a interest, as a charges, ये सब जो है रिकवर करना है। अगर इतना हम पैसा लेते हैं तो टेलीकॉम कंपनीज को सस्टेन करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक। अच्छा, दूसरी चीज़ कि अभी जो करंट जंक्चर है, when profits for telecos are under pressure from severe competition and falling ARPUs। अभी देखिए टेलीकॉम कंपनीज का भी हालत इतना अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि इनका एवरेज रेवेन्यू पर यूजर जो ARPUs है वो काफ़ी कम हो गया है, राइट। प्रॉब्लम फॉर इन्वेस्टर क्या है, इस जजमेंट का ह्यूज ब्लो होगा इस इंडस्ट्री पे। अच्छा, हो सकता है कि टेलीकॉम कंपनीज लॉसेस में चली जाएं, हो सकता है कि इनका लोअर EPS हो जाए, यानी कि अर्निंग पर शेयर इनका कम हो जाए, जो कि अभी हम देखें कि वोडाफोन आइडिया का शेयर में जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में जो शेयर लिस्टेड है उसके वैल्यूज़ में ड्रास्टिकली डिक्लाइन हुआ है इस जजमेंट के बाद। अच्छा, may have to prepare for more debt and financial instability हो सकता है, और फाइनली इनका टेलीकॉम कंपनीज का नेटवर्थ भी काफ़ी इरोड हो सकता है। अच्छा, फॉर यूजर्स एंड अदर्स के लिए क्या, देखिए टेलीकॉम यूजर्स के लिए भी वरी का सब्जेक्ट है, क्योंकि जब मार्केट से बहुत सारे प्लेयर्स ख़त्म हो जाएंगे तो एक या दो प्लेयर बचेंगे जिनमें, जिनमें एक तरह से मोनोपोली या डुओपोली हो जाएगा, जिससे कि हमारी जो सर्विसेज मिलती है हमें उसकी प्राइसिंग काफ़ी हाई जा सकती है और हमें दिक्कत हो सकता है, ठीक। अच्छा, अब चीप डेटा और फ्री वॉइस कॉल्स को तो अब गुड बाय बोलने का टाइम आ गया है, क्योंकि हो सकता है कि इसके बाद जो है डेटा का और फ्री वॉइस का भी चार्जेस काफ़ी बढ़ जाए, ठीक। साथ ही साथ ये बिजनेस सेंटीमेंट को भी हर्ट करेगा, जैसे कि इक्विपमेंट मेकर्स हो गए, tower companies, distribution, retailers, leading to a large scale job losses भी पॉसिबल है। तो ये रहा पूरा AGR का इशू। इस वीडियो को आप देखिए, गो थ्रू करिए, कहीं कोई डाउट है आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। Thank you very much for watching this, have a good day.